हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का welcome India के सबसे नए और fresh fantasy YouTube channel target win fantasy पर। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इस वीडियो में Royal Challengers Bangalore versus Rajasthan Royals match preview. इस साल आईपीएल का जो मैच खेला जाएगा थर्टीन मैच, ये मैच है आरसीबी वर्सेस आरआर के बीच खेला जाएगा। कल शाम को साढ़े सात बजे ये मैच होगा। कहाँ पर होगा? वानखेड़े स्टेडियम मुंबई पर। तो फ्रेंड्स, आप सभी लोग जानते हैं कि इस साल जो आईपीएल हो रहा है चार ग्राउंड्स पर ही हो रहा है। Navi Mumbai D Y Patil stadium, Brabourne stadium, Wankhede stadium और एंड में एमसी स्टेडियम पुणे का। तो यहाँ पर पिच रिपोर्ट की बात करते हैं। यहाँ से सारे वेन्यूज पे आपको पांच पिच देखने को मिलेंगे और पांच अलग पिच में अलग-अलग मैचेस में इस्तेमाल किया जाएगा। यहाँ पर ये पिच बैटिंग फ्रेंडली रहेगा। यहाँ पर ड्यू फैक्टर आएंगे क्योंकि शाम का मैच है। यहाँ पर ड्यू फैक्टर आएंगे, मतलब चेस ज़्यादा, मतलब एडवांटेज चेस करने वालों को मिलेंगे। यहाँ पर फुल ग्रास कवर पिच मिलेंगे आपको, जैसा कि पेस बॉलर को ज़्यादा हेल्प मिलेंगे, फास्ट बॉलर को ज़्यादा एडवांटेज मिलेंगे और रन भी बढ़ेंगे। यहाँ पर बैट्समैन रन भी बनाएंगे। यहाँ पर एवरेज स्कोर आप देख सकते हैं कि 160 प्लस है। 160 प्लस का मतलब है 170 से 80 तक, 200 तक जा सकता है। यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम लास्ट 12 मैच में चार बार जीता है, मतलब यहाँ पर चेस ज़्यादा होते हैं। 12 मैच से 8 मैच चेस करने वाले टीम ही जीता है। तो लास्ट 11 मैचेस में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पेसर्स ने 47 और सैंतालीस और स्पिनर ने 19 विकेट निकाला है। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर पेसर को ज़्यादा हेल्प मिलता है। और अब आप सब जानते हैं कि डेथ बॉलर्स को जो नाइनटीन्थ, एटीन्थ और ट्वेंटीथ ओवर डालते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा विकेट मिलते हैं। आप आज का मैच भी देखा होगा कि यहाँ पर नटराजन ने जो पहला तीन ओवर डाला एक भी विकेट नहीं मिला, लेकिन लास्ट ओवर में आकर दो विकेट निकाला। जेसन होल्डर के साथ भी एक ही हुआ, पहला तीन ओवर कोई विकेट नहीं मिला, लास्ट ओवर में आकर दो विकेट निकाला। तो ऐसे करके आपको कैलकुलेशन करके टीम बनाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको फाइनल टीम हमारे और जिस टीम में हम खेलते हैं और ग्रैंड लीग का टीम जो हम जो टीम ग्रैंड लीग में लगाते हैं वही वो भी हम टेलीग्राम पर दे देते हैं। अगर वो टीम आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, जाइए टेलीग्राम पर लिखिए at the rate target win fantasy, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आपको लिंक चाहिए तो आप, आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से लिंक लेकर वहाँ से भी ज्वाइन हो सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएंगे। टीम न्यूज़ की बात करें आरसीबी की, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपने शायद न्यूज़ देखा होगा कि जो रजत पाटीदार पहले, मतलब इससे पहले जो सीजन हुआ था आरसीबी के साथ थे, वो अभी रिप्लेस कर गए लुवनीत सिसोदिया को, जिसका इंजरी के कारण वो इस टूर्नामेंट से बाहर हो गया है। तो रजत पाटीदार ने उनको रिप्लेस कर गए हैं। यहाँ पर मैक्सवेल अवेलेबल हो गए हैं, जो जो एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ है। हैजलवुड और बेनड्रॉप इस मैच को, मतलब इस मैच को मिस करने वाले हैं। वो पाँच अप्रैल के बाद जो कि है आएंगे, उसके बाद तीन दिन का जो मैंडेटरी क्वारंटाइन है वो पूरा करेंगे, उसके बाद स्क्वाड को ज्वाइन करेंगे। राजस्थान की तरफ से अभी तक कोई न्यूज़ नहीं है। तो यहाँ पर हेट्रो स्टैट्स की बात करें फ्रेंड्स, लास्ट जो मतलब अभी तक जो यहाँ पर 25 मैचेस हुए हैं इन दोनों टीम्स के बीच, वो उनमें से आरसीबी ने 12 बार जीता है, राजस्थान ने 10 बार जीता है और तीन मैच जो कि नो रिजल्ट रहा है, मतलब एबंडन हो गए हैं या कि बारिश के कारण या कोई कुछ हो सकता है। यहाँ पर आरसीबी की प्रेडिक्ट प्लेइंग से बात करें, यहाँ से फाफ डुप्लेसी रावत के साथ ओपन करेंगे, उसके बाद नंबर थ्री पर आएंगे विराट कोहली। यहाँ पर एक बात करें, अगर मैक्सवेल इस मैच को खेल जाए तो मैक्सवेल वन डाउन आ सकते हैं और उसके बाद विराट कोहली नंबर फोर पर आएंगे तो रदरफोर्ड स्क्वाड से बाहर हो जाएंगे। उसके बाद आएंगे दिनेश कार्तिक, शाहबाज अहमद और सी मिलिंद, इन दोनों में से कोई एक खेलने वाले हैं। शाहबाज अहमद को बॉलिंग में ज़्यादा अच्छा कोई परफॉर्मेंस नहीं मिल रहा है। और उसके बाद आएंगे वानिंदु हसरंगा, डेविड विली, हर्षल पटेल, आकाशदीप और मोहम्मद सिराज। तो फ्रेंड्स यहाँ पर राजस्थान की प्रेडिक्टेड प्लेइंग से बात करें, बटलर और जायसवाल ओपन करेंगे। यहाँ पर Samson Padikkal, Hetmyer, Riyan Parag, Ravi Ashwin, Trent Boult, Prasidh Krishna, Navdeep Saini और युजवेंद्र चहल। फ्रेंड्स यहाँ पर रिसेंट स्टैट्स की बात करें और ग्राउंड स्टैट्स की बात करें, फ्रेंड्स हमने ज़्यादा कुछ पिछला स्टैट्स की बात नहीं करेंगे। छः महीने, एक साल, दो साल पहले कौन से प्लेयर ने कैसा परफॉर्मेंस दिया था वो बात हम नहीं करेंगे। हमने रिसेंट स्टैट्स के ऊपर, रिसेंट फॉर्म के ऊपर बेस करके टीम बनाएंगे और रिसेंट स्टैट्स को दिमाग में रख कर ही चलेंगे। उससे पहले बात करें फाफ डुप्लेसी की, जो इस सीजन 88 और पाँच रन बनाए। अनुज रावत ने इक्कीस और लास्ट मैच में जीरो बनाए। विराट कोहली ने इस ग्राउंड पर इकतालीस, नौ और ट्वेल्व रन बनाए। दिनेश कार्तिक ने thirty two, zero, twenty eight, fourteen. Rutherford ने लास्ट मैच पर ट्वेंटी एट रन बनाए। मैक्सवेल ने अभी तक ज़्यादा कुछ रिसेंटली नहीं खेला है, इसलिए इनका रिसेंट एकदम रिसेंट कोई स्टैट्स नहीं है, लेकिन पिछला साल बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस दिया था मैक्सवेल ने। उससे मुताबिक हम ये कह सकते हैं कि मैक्सवेल इस साल को भी अच्छा परफॉर्मेंस दे। शाहबाज अहमद की बात करें, लास्ट मैच को 27 रन किया, लेकिन बॉलिंग में मतलब एक ही ओवर आए थे, बहुत ही मतलब इनको मार पड़ी थी। इसकी जगह शायद सी मिलिंद भी खेल जाए, लेफ्ट आर्म बैट्समैन है, left arm medium pace bowler है। बात करें वानिंदु हसरंगा की, पहला मैच में एक विकेट, उसके बाद चार विकेट निकाला है इन्होंने। पिछला मैच का मैन ऑफ the match भी रहा है। David Willey zero wicket, Harshal Patel एक और दो विकेट, आकाशदीप एक और लास्ट मैच में तीन विकेट, मोहम्मद सिराज दो और एक विकेट। यहाँ पर हर्षल पटेल हमेशा के लिए डेथ बॉलिंग में आ, आ रहा है और विकेट निकाल रहा है, तो ये बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। यहाँ से डेथ बॉलिंग कर रहा है यहाँ से हर्षल पटेल, मोहम्मद सिराज और डेविड विली, इन तीनों मिलकर आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। बात कर राजस्थान की प्लेयर्स की, बटलर लास्ट मैच में सेंचुरी लगाया है, उससे पहले थर्टी फाइव, जायसवाल ने लास्ट मैच में एक रन के, उससे पहले बीस रन, सैमसन ने लास्ट मैच में फिफ्टी फाइव, उससे पहले थर्टी, पाडिकल ने लास्ट मैच में सात रन, उससे पहले फोर्टी वन, हेटमायर ने लास्ट मैच में थर्टी फाइव, उससे पहले थर्टी टू, रियान पराग पाँच रन बारह रन, रवि अश्विन एक विकेट, ट्रेंट बोल्ट एक दो विकेट, प्रसिद्ध कृष्णा एक विकेट और दो विकेट, नवदीप सैनी ने लास्ट मैच में खेला और दो विकेट निकाला, युजवेंद्र चहल ने लास्ट मैच में दो विकेट और उससे पहले तीन विकेट निकाला। तो इस दोनों सॉरी यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स की जो डेथ बॉलिंग ऑप्शन उनकी बात करें तो यहाँ पर प्रसिद्ध कृष्णा, ट्रेंट बोल्ट और नवदीप सैनी इन तीनों में से ही आपको डेथ बॉलिंग करने को देखने हुए मिलेंगे। यहाँ पर बात करें इन दोनों टीम में से कौन-कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग पर मस्ट पिक रहेंगे। फाफ डुप्लेसी हो गए आपके पास, विराट कोहली, अगर मैक्सवेल खेल जाए तो मैक्सवेल भी आपके लिए मस्ट पिक बन जाएंगे। यहाँ से वानिंदु हसरंगा, हर्षल पटेल, आकाशदीप और मोहम्मद सिराज, इस सारे प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग का मस्ट पिक बन जाएंगे। बात करें राजस्थान की, यहाँ से Jos Buttler, Samson, Padikkal, Hetmyer. Hetmyer क्या कर रहा है, थोड़े मिडिल ऑर्डर में डाउन the order आ रहा है, मिडिल ऑर्डर नहीं डाउन the order आ रहा है, नंबर फाइव फोर या नंबर फाइव पर आ रहा है और लगातार हिटिंग कर रहा है। दोनों मैच में आपने इनका इनिंग्स देखा तो थर्टी फाइव थर्टी टू रन का जो बहुत ही क्विक इनिंग्स आया था। यहाँ से बात करें नेक्स्ट की, ट्रेंट बोल्ट, प्रसिद्ध कृष्णा और युजवेंद्र चहल, ये प्लेयर्स आपके लिए मस्ट पिक रहेंगे राजस्थान की तरफ से। अभी बात करें फ्रेंड्स फैंटेसी टिप्स की, तो एक ही बात आपको हमेशा के लिए बता रहा हूँ कि डेथ बॉलर्स को ज़्यादा से ज़्यादा पिक करो, वो स्मॉल लीग हो चाहे ग्रैंड लीग हो, कहीं पर भी आप टीम बना रहे हैं तो डेथ बॉलर्स को मास्ट भी रखो अपनी टीम पर और उनको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बनाओ। अगर ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो बीस टीम पर डेथ बॉलर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन में रोटेशन करो, ऐसा करके आप बीस टीम बनाओ और ग्रैंड लीग लगाओ और मैच विनर की प्रेडिक्शन करो, क्योंकि मैच विनर की प्रेडिक्शन करना ज़रूरी है। अभी इस मैच का जो विनिंग मतलब विनर प्रेडिक्शन है तो हमारे पास अभी के लिए आरसीबी सिक्सटी परसेंट और राजस्थान ने फोर्टी परसेंट विनिंग चांसेस है। तो इस हिसाब से हम टीम बनाएंगे। अगर आपको अ, और कुछ लगे तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपके हिसाब से कौन सा टीम ये मैच जीतने वाले हैं। बात करें small league grand league picks की, तो यहाँ से स्मॉल लीग की captaincy vice captaincy default choice रहेंगे आपके पास Faf du Plessis, Virat Kohli, Jos Buttler, Sanju Samson, Harshal Patel. तो ये पांच ऑप्शंस आपके लिए। अगर मैक्सवेल खिल जाए तो यहाँ पर मैक्सवेल भी आ जाएंगे। तो ये चॉइसेस जो कैप्टन वाइस कैप्टनसी चॉइस रहेंगे आपके लिए स्मॉल लीग का चॉइस रहेंगे। उसके बाद बात करें ग्रैंड लीग पिक्स की, यहाँ से युजवेंद्र चहल रहेंगे आपके लिए ग्रैंड लीग्स पर, जायसवाल रहेंगे, रवा, अनुज रावत रहेंगे, ओपन करने आ रहा है, डेविड विली डेथ में बॉलिंग कर रहा है, ट्रेंट बोल्ट ये भी ओपन ओपनिंग मतलब पावर प्ले में है और डेथ में दोनों जगह में ही बॉलिंग कर रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना और टेलीग्राम में जरूर जुड़ जाना। अभी बात करते हैं ड्रीम इलेवन टीम की, तो फ्रेंड्स अभी के लिए हमने एक डेमो टीम बना के रखा है। यहाँ से बात करें इस टीम पर हमारे रहेंगे जोस बटलर, संजू सैमसन, आप चाहे तो कार्तिक और अनुज रावत के साथ भी जा सकते हो। तो मेरे हिसाब से कार्तिक से ज़्यादा अनुज रावत आपके पास फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि अनुज रावत ओपनिंग कर रहे आ रहा है फाफ डुप्लेसी के साथ। यहाँ से बात करें विराट कोहली, फाफ डुप्लेसी दोनों ही डिफ़ॉल्ट ऑप्शन बन जाएंगे आपके लिए। आप चाहे तो हेटमायर को भी ट्राई कर सकते हो।
यहाँ से देवदत्त पडिक्कल हो गए आपके, जायसवाल भी हो गए। आप चाहे तो यहाँ से जायसवाल को भी टाइप कर सकते हो, क्योंकि फिलहाल हमारे लिए टीम पर पडिक्कल ही रहेंगे। ऑलराउंडर की बात बात करें यहाँ पर थोड़ा क्रेडिट इशू होने की वजह से हमने अभी हसरंगा को टीम में रखा है। आप चाहे तो यहाँ पर अगर मैक्सवेल खेले तो उनको भी ले सकते हो, यहाँ से आप शाहबाज अहमद को भी ले सकते हो क्रेडिट मैनेज करते हुए, रियान पराग को भी ले सकते हो, लेकिन वो आपके ऊपर है। हम तो फिलहाल यहाँ पर सिर्फ एक ऑलराउंडर हसरंगा को ही लेके चलेंगे। यहाँ से हमारे बाद हमारे बॉलर सेक्शन की बात करें, हमारे टीम पर हर्षल पटेल, रवि अश्विन, प्रसिद्ध कृष्णा, मोहम्मद सिराज रहेंगे। आप चाहे तो यहाँ से अगर आपके पास क्रेडिट मैनेज हो जाए तो आप डेविड विली को भी ले सकते हो, यहाँ से आकाशदीप को भी ले सकते हो और ट्रेंट बोल्ट को भी ले सकते हो, युजवेंद्र चहल को भी ले सकते हो। और हमारी टीम में और एक बॉलिंग ऑप्शन में रहेंगे नवदीप साइनी। तो अभी के लिए हमारे कैप्टन वाइस वाइस कैप्टन इस ऑप्शन की बात करें, यहाँ से फाफ डुप्लेसी हमारे कैप्टन और संजू सैमसन वाइस कैप्टन रहेंगे। अगर आप चाहे तो विराट कोहली को भी कैप्टन बना सकते हो, यहाँ से हसरंगा को भी कैप्टन बना सकते हो। फाइनल टीम चाहे तो अपने टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब शेयर वो भी कर देना और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना कि आने वाले सारे वीडियोस को अपडेट्स आपको मिल जाए पहले ही। तो फ्रेंड्स एक अच्छी टीम बनाओ, ढेर सारा विनिंग करो। All the best, thank you.